अगर आप भी चाहते हैं कि सर्दियों में आपका चेहरा भी glass skin की तरह चमकता रहे, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी बेजान हो जाती है, आप भी अपनी स्किन को चमकाना चाहते हैं, चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं, चेहरे की झाइयाँ कालापन दूर करना चाहते हैं, तो ये रेमेडी का ज़रूर यूज़ करें। यदि आप नारियल के तेल में ये चीज़ें मिलाकर यदि लगाते हैं तो आप देखेंगे आपका चेहरा इतना सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगा। स्किन पर यदि बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है, डार्कनेस है, बहुत ज़्यादा आपकी स्किन डल हो गई है और बहुत ज़्यादा जिनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहती है, ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इसके लिए आपको लेना है कोकोनट ऑयल। मैंने पैरासूट का कोकोनट ऑयल लिया है, नारियल का तेल। तो एक चम्मच के करीब आपको नारियल का तेल ले लेना है, कोकोनट ऑयल। ऐड करना है आपको इसमें aloe vera gel. Aloe vera gel आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो आपको एलोवेरा जेल ऐड करना है मार्केट वाला। मैंने पतंजलि का एलोवेरा जेल ऐड किया है। और इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है वाइल्ड टर्मरिक कस्तूरी हल्दी। और कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन को निखारने का काम करती है, एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक होती है। कोकोनट ऑयल हमारी स्किन को जवा बनाए रखता है, स्किन को यंग बनाता है। स्किन से फाइन लाइंस जो झुर्रियाँ आ जाती हैं, स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ऐड करना है आपको इसमें दो चम्मच आपको ऐड कर लेना है रो मिल्क, कच्चा दूध ऐड करना है। आप चाहें तो इसमें रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं, रोज़ वाटर या फिर आप इसमें ऐड कर सकते हैं रो मिल्क, कच्चा दूध। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और एलोवेरा जेल में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो हमारी स्किन को रिपेयर करने का काम करती है। यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है या फिर किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट हो गया है फेस पर, तो एलोवेरा जेल उसको हील करने में हेल्प करता है और झाइयाँ पिगमेंटेशन को भी दूर कर देता है। यदि धूप में जाने से स्किन डल हो गई है, सावली पड़ गई है, स्किन पर ग्लो नहीं है, तो ग्लो भी लाता है एलोवेरा जेल। ऐड करना है आपको इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करना है, वो है विटामिन ई का capsule. Vitamin E under eye dark circle को दूर करता है और जिनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहती है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ये काले निशान, दाग धब्बों को दूर करने के साथ साथ हमारी स्किन पर ग्लो भी लाता है। तो सर्दियों में जिनकी भी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, वैसे तो सभी की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है और जिनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहती है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। अगर आप ये रेमेडी का यूज़ कर लेते हैं तो आप देखेंगे आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगा और ड्राइनेस दूर हो जाएगी। और आपको आ, क्या करना है इसको अप्लाई करने के बाद, तो वो भी मैं इस वीडियो में शेयर करूँगी। तो अच्छे से इन इंग्रेडिएंट को आपको मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिला लें।
और इसके बाद में इसको किस तरह से लगाना है वो मैं इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फेस को वॉश कर लेना, अच्छे से धो ले फेस को, क्लीन कर लें। इसके बाद में इसको अप्लाई करना है पूरे फेस पर, अच्छे से अप्लाई करें। और आप इसको नेक पर भी ज़रूर अप्लाई करें, मैंने सिर्फ फेस पर ही अप्लाई किया है। तो आप इसको अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करेंगे और अच्छे से लगा लेंगे। और इसको लगाकर आपको जब तक मसाज करनी है, जब तक ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। तो जो भी इंग्रेडिएंट ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल है और नेचुरल चीज़ें हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। विटामिन ई का जो कैप्सूल है, जिनके आंखों के नीचे अंडर आई डार्क सर्कल है, काले घेरे हो जाते हैं, काले निशान हो जाते हैं, डार्क स्पॉट हो जाते हैं, उनको दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। साथ में ड्राइनेस को भी दूर करता है। यदि आप सिंपल आप रोज़ रात को विटामिन ई का एक कैप्सूल लगाकर सो जाते हैं मसाज करके, तो आपका फेस पे जो ड्राइनेस रहती है, स्किन बहुत ज़्यादा फट जाती है, बहुत ही ज़्यादा खिंची खिंची रहती है, तो वो भी ठीक होने लग जाती है। विटामिन ई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है हमारी स्किन और हेयर के लिए। तो आँखों पर भी ज़रूर लगा ले, इससे क्या होगा, जो भी आपकी स्किन डल हो जाती है उसको ये ठीक करने में हेल्प करता है। तो अच्छे से मसाज करना है, कम से कम जब तक मसाज करना है ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। तो अच्छे से आपको मसाज करना है। यदि समय से पहले बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई हैं, आंखों के नीचे लाइनें दिखने लगी हैं, स्किन लटक गई है, लूज़ हो गई है, तो आपको मसाज ज़रूर करना चाहिए अपने फेस पर। मसाज करने से हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमारी स्किन टाइट होती है और स्किन पर ग्लो आता है। कोकोनट ऑयल को डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और नेचुरल है और साथ में ये हमारी स्किन से झुर्रियों को दूर करता है, चेहरे पर ग्लो लाता है, ड्राइनेस को दूर करता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद गुण पाए जाते हैं। तो जो भी इंग्रेडिएंट मैंने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं। इसको मेन वुमेन दोनों ही लगा सकते हैं। इसको जेंट्स और लड़के लड़कियां सभी लगा सकते हैं। इसको चौदह पंद्रह साल से लेकर किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अच्छे से मैं मसाज कर रही हूँ जब तक ये मेरी स्किन में एब्जॉर्ब नहीं हो गया है। इससे क्या होगा, ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होगा तो ये आपकी स्किन से पिगमेंटेशन को दूर करेगा, ड्राइनेस को दूर करेगा। सर्दियों में आपकी स्किन खिंची खिंची नहीं रहेगी यदि आप इसका डेली यूज़ करेंगे तो।
तो अच्छे से मसाज मैंने कर ली है। इसी तरह से आपको मसाज कर लेना है। और इसके बाद में आपको क्या करना है, जो थोड़ा सा बच गया है उसको एक लेयर की तरह आपको लगा लेना है अपने फेस पर। इसको पूरे फेस पर लगा के कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए लगाकर आपको छोड़ देना है। जब ये ड्राई हो जाएगा तब आप इसको अच्छे से अपने फेस को वॉश करके साफ़ कर लेंगे, अच्छे से फेस को धो लें। तो अच्छे से लगा लें एक लेयर की तरह। तो अच्छे से मैं पूरे फेस पर लगा लूँगी और 10 से 15 मिनट तक लगा कर छोड़ दूँगी। जब ये अच्छे से सूख जाएगा तब नॉर्मल वाटर से मैं वॉश कर लूँगी, इसको अच्छे से धो लूँगी, क्लीन कर लूँगी। तो आपको क्या करना है, साबुन नहीं लगाना है जब आप ये यूज़ करते हैं तो नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश करना है, सादे पानी से। तो आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है। ये आपके चेहरे को इंस्टेंटली क्लीन कर देगा, चेहरे पर ग्लो आएगा यदि आप इसका डेली यूज़ करेंगे तो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें। तो इसी तरह से आप भी ये रेमेडी का यूज़ करें और सर्दियों में अपनी skin care बहुत ही ज़्यादा करनी पड़ जाती है, तो आप इसका यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन हेल्दी रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Video full watch करने के लिए थैंक यू.